नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 17 जून 2021 गुरुवार का दिन है और ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष सप्तमी तिथि है। नक्षत्र आज पूर्व फाल्गुनी और अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पाँच बजकर छब्बीस मिनट पर और चंद्रमा गोचर कर रहे हैं सिंह राशि पर। आज के जो अशुभ समय होगा वह होगा दोपहर एक बजकर सात मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों आज पांच शुभ समाचार आपको मिलते नजर आएंगे। एक तो संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं, कामयाबी आपके बिजनेस व्यापार में भी हो रही है और आज कामयाबी के नए झंडे गाड़ेंगे। आज आपके कैरियर में भी सफलता मिलेगी और व्यापार के मामले में आज के दिन कन्या राशि के जातकों कंपटीशन के मामले में काफ़ी बढ़त बनाए हुए रहेंगे। आइडिया के साथ काम करने से आज आपको लाभ ही लाभ मिलेगा कन्या राशि के जातकों, और इसी के चलते आज आपके कार्य में उन्नति दिखेगी, आय में वृद्धि होगी और पैसे कमाने के नए नए जरिए भी मिलेंगे। सही फैसले लेने से कन्या राशि के जातकों आज के दिन आपके काम की सराहना भी होगी और आज आपको यानी कि स्टूडेंट के लिए सरकार की तरफ से कोई विशेष राहत मिल सकती है। तो कन्या राशि के जातकों पहले आपको तो बिजनेस व्यापार में ही बड़े शुभ समाचार मिलेंगे, तो वहीं कैरियर में भी काफ़ी ज़्यादा आपको बेहतरीन शुभ समाचारों की प्राप्ति होती नजर आएगी। कन्या राशि के जातकों आपके कैरियर में आपके बॉस आपके काम की तारीफ करेंगे और आपके साथ आपकी मदद भी करते नजर आएंगे। जो कुछ समस्याएं चली आ रही थी आपके कैरियर में कन्या राशि के जातकों वो दूर होती नजर आएगी और एक बेहतर स्वास्थ्य का लाभ लेते नजर आएंगे। यूं मान के चलिए कि बेहतर उत्साहित नजर आएंगे और अविवाहित जो लोग हैं उन्हें धैर्य की जरूरत है और यहाँ पर देखिए उनके विवाह की चर्चाएं हो सकती हैं, लेकिन जिन लोगों का विवाह यानी कि विवाह के तारीखें डेट सही है, फिक्स हो चुकी है, उनके विवाह आदि चीज़ें आज होती नजर आएगी। यानी आपके घर में कन्या राशि के आपको शुभ मंगल कार्य हो सकते हैं, धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है, जिसके चलते आपके मन में काफ़ी उत्साह और प्रसन्नता दिखाई दे रही है। आज आपके बिजनेस व्यापार में कामयाबी तो मिलेगी ही, लॉटरी सट्टा से भी मुनाफा कमा सकते हैं, रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त हो सकता है। कई तरह के आपको लाभ मिलेंगे, बैंक बैलेंस बढ़ रहा है आज के दिन कन्या राशि के जातकों। आज आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत धन को लेकर नहीं मिलेगी और जो भी कोई समस्याएं आपके बिजनेस व्यापार या फिर कैरियर में चल रही थी कन्या राशि के जातकों वो अब दूर होती नजर आएगी। कहीं पर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं पैसे का, तो हालांकि पैसे आपको यहाँ पर सोच विचार कर ही करना होगा, लेकिन फिर भी आपको लाभ जरूर मिलेगा। तो पहला शुभ समाचार आपके बिजनेस व्यापार में और दूसरा शुभ समाचार आपके कैरियर जॉब में। नई जॉब लगने की संभावना बनी हुई है, जो जातक अभी तक नई जॉब नहीं मिल पा रही थी कन्या राशि के जातकों, और अगर आप प्रयास करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको एक बेहतरीन जॉब मिलने की संभावना बनी हुई है।
यहाँ पर पारिवारिक जीवन में जो पहले कुछ उथल पुथल थी वो दूर होंगी, क्योंकि अब परिवार के साथ बेहतर तालमेल होगा। परिवार का वातावरण काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है। अपनों का साथ मिलने से कन्या राशि के जातकों आपके लिए और भी बेहतर और फायदेमंद रहने वाला है। तो शुभ मंगल कार्य हो सकते हैं आपके घर में और नए शादी विवाह के बंधन में बनते नजर आएंगे, जो कि तीसरा शुभ समाचार है। और आपकी सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। अगर कोई स्किन की समस्याएं या फिर कोई परेशानी थी या फिर कोई पुरानी बीमारी आपको बार बार परेशान कर रही थी कन्या राशि के तो निश्चित तौर पर आज आपको राहत मिलेगी। वहीं पिताजी के सेहत में और माताजी के भी सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। हालांकि माताजी थोड़ा सा चिड़चिड़ापन दिखाई दे सकती हैं, लेकिन फिर भी अगर वो सूर्य को एक लोटा जल अर्पित किया करे तो उनके सेहत और चिड़चिड़ापन में राहत दिखाई देगी। कन्या राशि के को बात करें अगर हम विद्यार्थियों के लिए तो देखिए पढ़ा हुआ लिखा हुआ याद हो रहा है और अगर आपके पढ़ाई लिखाई पे मुश्किलें आ रही है, आपको लगता है जैसे आप पढ़ते हैं जितना मेहनत करते हैं उसके अनुरूप आपको सफलता नहीं मिलती, तो आपको करना क्या है, गायत्री मंत्र का डेली सुबह आप या 108 बार जाप करें या फिर हो सके तो 11 बार जाप करें या फिर आप कम से कम 5 बार तो करें ही, नहीं तो 21 बार करें, इससे आपको लाभ होगा। हालांकि कंपटीशन की तैयारी में आप मेहनत कर रहे हैं जी तोड़ के, और क्योंकि कंपटीशन का ज़माना है और किसी इंटरव्यू नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं तो इसमें भी आपको मेहनत करने की आवश्यकता होगी। तैयारी पहले से कर लें कन्या राशि के ताकि आपको सफलता बिल्कुल मिलती रहे। जीवन साथी का भरपूर सपोर्ट मिलेगा, जीवन साथी के साथ एंजॉय करते हुए नजर आएंगे और उनके साथ आप खुशनुमा माहौल भी देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों आपको संतान प्राप्ति के प्रबल योग बन रहे हैं। ये आपके लिए चौथा शुभ समाचार है, क्योंकि संतान की जो समस्याएं अभी तक चल रही थी, प्रॉब्लम चल रही थी, वो दूर होती नजर आएगी। एक बेहतर और बेहतर और अच्छे संतान की प्राप्ति होगी। आपके घर में एक नन्हे से मेहमान का आगमन हो सकता है या फिर आप सही प्लानिंग कर सकते हैं अपने जीवन साथी के साथ। वहीं प्रेम जीवन की बात करें तो कन्या राशि के जातकों प्रेम जीवन में भी काफी नजदीकियां है, एक दूसरे का सपोर्ट मिलेगा। एक दूसरे का सपोर्ट मिलने से कन्या राशि के जातकों काफी आपके प्रेम संबंधों में मजबूती आती दिखाई दे रही है। हालांकि आपके जो खर्चे हैं उसमें कमी देखने को मिलेगी। प्रोफेशनल लोगों से कन्या राशि के जातकों आज आपके बेहतर संबंध दिखाई देंगे। वरिष्ठ अधिकारियों से आपके संबंध बेहतर होंगे और तालमेल बेहतर होगा, जिसका सीधा सीधा लाभ आपको आपके करियर में मिलता हुआ दिखाई देगा। और यहाँ पर बात करें तो देखिए आपके घरेलू कामकाज पर काफी व्यस्त दिखाई देंगे, पिता का सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पर आप अपने घर परिवार के लिए कुछ सुख साधनों में वृद्धि करते नजर आएंगे। नए वाहन की खरीदारी कर सकते हैं कन्या राशि के जातकों, तो वहीं पर आपको नए वाहन का सुख प्राप्त होगा। गाड़ी वाहन चलाते समय थोड़ा सा आपको धीरे धीरे चलाना है, धैर्य से चलाना है, नहीं तो चोट चपेट भी लगने की संभावना बनी हुई है। तो यहाँ पर बात करें देखिए आप समाज में काफ़ी नए नए अवसर आपको मिलेंगे, समाज में आपका नाम सम्मान सम्मान बढ़ेगा। सामाजिक क्षेत्र में आप कुछ नए कार्य कर सकते हैं कन्या राशि के जातकों। आप अपने बिजनेस व्यापार में नए आइडिया उतार नए आइडिया के साथ उतर सकते हैं और ये आइडिया आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक स्थितियां रहेंगी। आज आपके कॉन्फिडेंस लेवल में बढ़ोतरी के साथ साथ नए कार्य की शुरुआत करेंगे तो लाभ आपको मिलेगा। पैसा इन्वेस्ट करने के की सोच रहे हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा। हालांकि लॉटरी सेक्टर से लाभ होगा, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। साझेदारी में किया गया बिजनेस भी कन्या राशि के जातकों आपके लिए लाभदायक रहेगा। अगर आपके पड़ोसियों के साथ कहीं विवाद चल रहा था तो वो भी समाप्त होता नजर आएगा। कोर्ट कचहरी के मामले में आपको सफलताएं मिलेंगी। हर कदर पर, हर कदम पर आपका अपनों का और आपके जीवन साथी का सपोर्ट मिलेगा।
क्योंकि यहाँ पर आपको मान सम्मान भी बढ़ेगा, आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्र में यानी सामाजिक क्षेत्र में तो आप ज़्यादा दिलचस्पी लेंगे, संतान की तरक्की से भी आपको काफ़ी कामयाबी मिलेगी और आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन आएगा। स्थानांतरण के योग बन रहे हैं नौकरी में, हालांकि आपको इसमें आपके मन मुताबिक स्थानांतरण हो सकते हैं, आपके मन में काफ़ी प्रसन्नता रहेगी इस समय कन्या राशि के जातकों आज के दिन। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, जीवन साथी का हर कदम पर आपका साथ मिलना आपकी लाइफ में एक चेंजिंग साबित होगा और आपके जो लव लाइफ पार्टनर है वो भी आपकी तरफ झुकाव है उनका। और लंबे समय से अगर कुछ विवाद चल रहा था, आपस में कुछ मनमुटाव चल रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे आपका प्रेम जीवन बिछड़ रहा है, पिछड़ा साथी, तो अब आपका वो साथी नहीं बिछड़ेगा और आपके साथ आपके यानी कि साथ कंधे से कंधे मिलाकर चलने की कसम खाता हुआ दिखाई देगा आज के दिन। आज एक दूसरे के साथ कुछ आप शॉपिंग कर सकते हैं, कुछ आप महत्वपूर्ण चीजें खरीद सकते हैं, जो कि कन्या राशि के जातकों आपके लिए काफी लाभदायक स्थितियां रहेंगी। आज आप महत्वपूर्ण कार्यों पर आज साइन कर सकते हैं, दस्तक वगैरह कर सकते हैं किसी कागजी कार्रवाई पर, हालांकि आप देख रेख कर ही करें, किसी प्रकार कोई जल्दबाजी ना करें। आज आपको किसी पर यानी अजनबी पर भरोसा नहीं करना है। धन के नए सोर्स बढ़ेंगे, धन की आय में वृद्धि दिखाई दे रही है और धन के नए आय में वृद्धि के नाते आज आपको धन का बड़ा लाभ हो सकता है कन्या राशि के जातकों। आज आप अपने हाथों से कुछ आप करते दिखाई देंगे और बेहतरीन दान दक्षिणा करेंगे, किसी का आप मदद कर सकते हैं और किसी की हेल्प करने से आपको राहत भी मिलती नजर आएगी। आपके मन में काफ़ी पॉजिटिव यानी आपके मन में काफ़ी पॉजिटिव रहेगा आज के दिन और आज आप हर कार्य को सोच समझ कर ही करेंगे कन्या राशि के जातकों। आज आपका शुभ रंग रहेगा मैरून कलर, भाग्य साथ निभा रहा है आपका 92%। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।